So welcome to this video tutorial students. तो हमने जो है पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में क्या किया था, हमने एक सोर्स लोकेशन से डेटा को पिक किया और उसको डेस्टिनेशन लोकेशन पे रख दिया, ठीक है। लेकिन आप बोलेंगे कि सर पहले तो हमने स्ट्रिंग मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शंस भी पढ़े थे, तो हमने वो क्यों नहीं यूज किए? तो एग्जैक्टली हम वही करने वाले हैं। हमारा जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है वो एग्जैक्टली सेम है, ठीक है, उसमें कोई भी चेंज नहीं है। आपको सेम 2000 सेगमेंट में 500 वाली ऑफसेट पर जाना है, वहां से डेटा पिक करना है, उसको 600 वाले लोकेशन पे जाके प्लेस कर देना है सेम सेगमेंट 2000 के अंदर, और इस प्रोसेस को आपको 100 टाइम्स रिपीट करना है क्योंकि जो लेंथ है आपकी वो 100 बाइट्स की है, ठीक है। अब लेकिन सेम प्रॉब्लम को हम एक दूसरे इंस्ट्रक्शंस को यूज करके हम करेंगे। कौन सा इंस्ट्रक्शन हम यूज करने वाले हैं, तो याद आ गया हो तो बहुत अच्छी बात है। तो हमने एक इंस्ट्रक्शन पढ़ा था जिसको मैं यहाँ पे छोटा सा फिर से समराइज कर देता हूं। वो इंस्ट्रक्शन था आपका move S B, move string byte. ये क्या करता है आपका, और मैं इसमें अज्यूम कर रहा हूं कि इस इंस्ट्रक्शन के पहले मैंने सीएलडी चलाया होगा तो डायरेक्शन फ्लैग की वैल्यू मैं अज्यूम कर रहा हूं कि फिलहाल जीरो है। तो ये इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, आपका डीएस सेगमेंट में जाएगा, वहां से डेटा को पिक करेगा। किस ऑफसेट से पिक करेगा, एसआई में से। तो डीएसएसआई करके एक मेमोरी लोकेशन से डेटा आप पिक करेंगे और उसे जो है आप उठा के कहां पे रखेंगे, तो एक और नई लोकेशन, वो नई लोकेशन कौन सी होगी आपकी, इस केस में वो होगी E S colon D I यहाँ पे, ठीक है। तो वो हो जाएगी आपकी E S colon D I. ये फर्स्ट स्टेप है, ठीक। नेक्स्ट स्टेप में ये क्या करेगा, नेक्स्ट स्टेप के अंदर ये क्योंकि डायरेक्शन फ्लैग की वैल्यू जीरो है तो S I will be incremented by one, तो S I will be S I plus one. Likewise क्योंकि डायरेक्शन फ्लैग की वैल्यू जीरो है तो डी आई जो है वो भी आपका इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। या तो दोनों इंक्रीमेंट होते हैं या दोनों डिक्रीमेंट होते हैं। तो अगर डी आई में वैल्यू 600 है तो 601 हो जाएगी, एस आई में वैल्यू 500 थी अगर तो 500 में एक जोड़ेंगे तो 501 हो जाएगी। इस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। अब इसके अलावा हमको इस इंस्ट्रक्शन को कितनी बार रिपीट करना है, तो हमने एक रिपीट प्रीफिक्स इंस्ट्रक्शन भी लगाया था। रिपीट प्रीफिक्स इंस्ट्रक्शन जो है सिंपल क्या होता है, मैं इस मूव एसबी के पहले यहां पे लिख दूंगा आरईपी। अगर इन इंस्ट्रक्शंस को लेके कोई भी कंफ्यूजन है तो हमने एक वीडियो ट्यूटोरियल बनाया हुआ है पहले ही, जो कि स्ट्रिंग मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शंस के बारे में है। वहां पे आप जाके आरईपी इंस्ट्रक्शन और मूव एसबी इंस्ट्रक्शन को फिर से चाहें तो रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो आरईपी इंस्ट्रक्शन क्या करता है, आरईपी इंस्ट्रक्शन जो है वो सिंपली एक ही काम करता है, वो क्या करेगा, सबसे पहले सी एक्स, सॉरी, ये सबसे पहले क्या करेगा, रिपीट करेगा। तो सी एक्स की वैल्यू को पहले डिक्रीमेंट करेगा, तो सी एक्स की वैल्यू हो जाएगी सी एक्स माइनस वन। और सेकंड स्टेप में ये क्या करेगा, रिपीट करेगा। किसको रिपीट करेगा, जो भी इंस्ट्रक्शन इसके आगे लिखा हो। तो फिलहाल मूव एस बी लिखा है, अगर कुछ और लिखा होता तो उसको रिपीट करता। तो क्योंकि आरईपी के आगे मूव एस बी लिखा हुआ है तो ये मूव एस बी को रिपीट करेगा। कब तक रिपीट करेगा, जब तक सी एक्स की वैल्यू, तो यहीं पर चेक करेगा कि डिक्रीमेंट करने के बाद में क्या सी एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी है या नहीं है। तो जब तक सी एक्स की वैल्यू नॉन जीरो वैल्यू है, जब तक सी एक्स की एक पॉजिटिव वैल्यू है, तब तक ये प्रोसेस जो है वो रिपीट होती रहेगी। तो ये हमारा मोटा मोटा एल्गोरिथम है। अब हम क्या करेंगे, अब हम एस आई में से डेटा उठाएंगे, मूव एस बी इंस्ट्रक्शन का यूज करेंगे, उससे सीधा हम डी आई में पहुंचा देंगे using same move S B instruction. एक ही इंस्ट्रक्शन से काम हो जाएगा। और उस सेम इंस्ट्रक्शन को कितनी बार चलाना है, मुझे चलाना है सी एक्स टाइम्स, और कितनी बार मुझे एक्चुअली प्रॉब्लम में चलाना है, तो length of the string, length of the string कितनी दी हुई है आपकी, हंड्रेड बाइट्स। तो आप यहाँ पे क्या कर देंगे, सौ बार इसको रिपीट कराएंगे, तो सी एक्स की वैल्यू आपको कितनी लिखनी है, फिर से आपको सी एक्स की वैल्यू हंड्रेड ही लिखनी है। ठीक है, अब ये समझ में आ गया। इसको अब अपन कर देते हैं प्रो, प्रोग्राम के फॉर्म में। तो फिर प्रोग्राम में क्या आ जाएगा मेरा, तो ए एक्स में कितनी वैल्यू आ जाएगी मेरी, मेरे को डी एस में चाहिए टू थाउजेंड। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा मूव, सबसे पहले मैं लिखूंगा ए एक्स, कितनी वैल्यू लिखूंगा टू थाउजेंड। इसके बाद में मैं लिखूंगा मूव, और ये वैल्यू मुझे ए एक्स में नहीं चाहिए, मुझे डी एस में चाहिए, तो मैं लिखूंगा डी एस कॉमा और मैं यहाँ पे लिख दूंगा ए एक्स। इसके बाद में मुझे सेम जो टू थाउजेंड है वो कहाँ चाहिए, वो मुझे अब डी एस में नहीं चाहिए, यहाँ के लिए वो डी एस में नहीं चाहिए, वो मुझे कहाँ चाहिए, ई एस में चाहिए। E S I also need, जो भी मेरा सेगमेंट एड्रेस दिया हुआ है क्वेश्चन में, यहाँ पे टू थाउजेंड ही दिया हुआ है, तो मैं उसी को लेके चल रहा हूँ। तो मेरा डी एस में ऑलरेडी टू थाउजेंड है, ए एक्स में भी ऑलरेडी टू थाउजेंड है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मूव, फिर मैं लिखता हूँ ई एस और फिर मैं लिखूंगा ए एक्स। ठीक है, तो अब ये तीन इंस्ट्रक्शंस के बाद में आपको समझ में आया होगा, पहले वाले इंस्ट्रक्शन से क्या हो रहा है, ए एक्स की वैल्यू कितनी हो रही है आपकी टू थाउजेंड। दूसरे वाले इंस्ट्रक्शन से क्या हो रहा है, डी एस की वैल्यू जो भी ए एक्स में था वो डी एस में आ गया, तो ए एक्स में कितना था टू थाउजेंड, वही वैल्यू डी एस में आ जाएगी, और जो भी वैल्यू एक्स में थी वो ई एस में आ जाएगी। तो ए एक्स में वैल्यू थी टू थाउजेंड, ई एस में भी कितनी वैल्यू आ जाएगी, ये वाला टू थाउजेंड ई एस में भी आ जाएगा। ठीक है, ये हो गया मेरा इतना। अब इसके बाद में एस आई जो ऑफसेट है सोर्स लोकेशन का, उसमें कितनी वैल्यू चाहिए मुझे, आई नीड फाइव हंड्रेड। तो मैं सिंपली लिख दूंगा जैसे मैंने पिछले प्रोग्राम में भी लिखा था, तो आई वुड राइट मूव, उसके बाद में एस आई कितनी value zero five zero zero in hexadecimal. Likewise D I में कितना चाहिए मुझे, डी आई में भी चाहिए मुझे सिक्स हंड्रेड। तो मैं यहाँ पे सेम जैसे मैंने एस आई में लिखा है, आपने गेस कर लिया होगा, वैसा ही मैं लिखूंगा मूव डी आई कॉमा क्या चाहिए मुझे, सिक्स हंड्रेड चाहिए, तो मैंने लिख दिया सिक्स हंड्रेड।
ठीक है। अब ये प्रोसेस मुझे कितनी बार रिपीट करानी है वो वैल्यू मैं लूप काउंटर में लिख दूंगा। तो सी एक्स में कितनी वैल्यू चाहिए मुझे, हंड्रेड। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा मूव और इसके बाद में लिखूंगा सी एक्स, इसके बाद में लिखूंगा हंड्रेड। हेक्साडेसिमल मत लगाइए क्योंकि क्वेश्चन में दिया था कि हंड्रेड टाइम्स इसको रिपीट करना है, ठीक है। अब इसके बाद में रिपीट करने के लिए ये वाला इंस्ट्रक्शन मैं यूज करूंगा। उसके पहले मेरे को डायरेक्शन फ्लैग जीरो चाहिए, ठीक है भाई। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, मूव एस बी इंस्ट्रक्शन के पहले डायरेक्शन फ्लैग को सेट कर दीजिए। तो डायरेक्शन फ्लैग को मेरे को कितना रखना है, जीरो रखना है, तो मैं इंस्ट्रक्शन चलाऊंगा सी एल डी, ठीक है। यहाँ पे हमने प्रोसेसर कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस में आ, ये इसमें फ्लैग मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शन में पढ़ा था सी एल डी, तो क्लियर डायरेक्शन फ्लैग, तो क्लियर करेंगे डायरेक्शन फ्लैग, तो डायरेक्शन फ्लैग में कितनी वैल्यू आ जाएगी, जीरो। अब जैसे ही डायरेक्शन फ्लैग में जीरो होती है तो ये मूव एस बी इंस्ट्रक्शन या इसी से सिमिलर आगे हम स्कैन एस बी पढ़ेंगे, आगे हम कंपेयर एस बी पढ़ेंगे, वो सभी इंस्ट्रक्शंस के अंदर एस आई और डी आई जो है वो इंक्रीमेंट होते हैं। अगर मैं डायरेक्शन फ्लैग की वैल्यू वन कर दूं तो आपको याद दिला दूं कि उस कंडीशन में क्या होगा, D I will be decremented by one, तो D I is equal to आएगा डी आई माइनस वन और एस आई कितना हो जाएगा, एस आई माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो है तो ये दोनों यहाँ पे इंक्रीमेंट हो रहे हैं because I have run this C L D instruction, ठीक। अब सिंपली मेरा R E P move S B मेरे को लिख देना है, तो मैं लिखूंगा आर ई पी, इसके बाद में क्या लिखूंगा मैं, मूव एस बी। क्या करेगा भाई ये इंस्ट्रक्शन, ये इंस्ट्रक्शन यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। सबसे पहले डी एस और एस आई में जाएगा, उस मेमोरी लोकेशन पर जो भी कंटेंट है उसको प्लेस करेगा ई एस डी I में। ई एस डी I के अंदर क्या वैल्यू है, ये six hundred, two thousand colon six hundred है, ठीक है, टू थाउजेंड भी लिख देते हैं अपन, तो टू थाउजेंड कोलन सिक्स हंड्रेड है। वहां पर डेटा उठ के कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद क्या होगा भाई, एस आई और डी आई दोनों इंक्रीमेंट हो जाएंगे, तो एस आई की कितनी वैल्यू है, एस आई की वैल्यू फाइव हंड्रेड है, इंक्रीमेंट होके कितनी हो जाएगी पाँच सौ एक। डी आई की कितनी वैल्यू है, छह सौ है, इंक्रीमेंट होके कितनी हो जाएगी सिक्स जीरो वन, छह सौ एक, ठीक है। उसके बाद में आप क्या करेंगे, आप वापस से रिपीट इंस्ट्रक्शन को चलाएंगे, सी एक्स की वैल्यू डिक्रीमेंट हो जाएगी, हंड्रेड से वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी नाइनटी नाइन। क्या नाइनटी नाइन पर खत्म होगा ये? नहीं खत्म होगा। कब तक चलेगा, जब तक सी एक्स की वैल्यू जीरो नहीं हो जा रही। तो एक बार फिर से हमारा मूव एस बी इंस्ट्रक्शन चलेगा। अब एस आई में कितना है, एस आई में यहाँ पर कितना है फाइव जीरो वन, डी आई में कितना है सिक्स जीरो वन। तो फाइव जीरो वन से डेटा उठाया, उठा के सिक्स जीरो वन में रख दिया। उसके बाद क्या किया, फिर से रिपीट चलेगा अपना ऑटोमेटिकली, तो नाइनटी नाइन से वैल्यू कितनी हो जाएगी नाइनटी एट। फिर से क्या होगा, फिर से सेम कहानी कि अब भाई यहाँ पे पाँच सौ एक था एस आई में, वो कितना हो जाएगा फाइव जीरो टू, ठीक है। डी आई में था सिक्स जीरो वन, हो जाएगा सिक्स जीरो टू। तो फाइव जीरो टू पर जो भी डेटा है, मैं मान लेता हूँ सी टू है, वो कहाँ चले जाएगा सिक्स जीरो टू में। तो ये वाला सी टू उठ के कहाँ चले जाएगा सिक्स जीरो टू में, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा सिक्स सी टू।
फिर से 97। तो ये प्रोसेस अपनी बार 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 चलती रहेगी। कब तक चलेगी? जब तक ये वैल्यू डिक्रीमेंट होके कहां तक ना पहुंच जाए भाई, ये वैल्यू जब तक जीरो पर ना पहुंच जाए। जैसे ही ये वैल्यू जीरो पर पहुंचेगी, रिपीट इंस्ट्रक्शन जो है वो इस मूव एस बी इंस्ट्रक्शन को फिर से एग्जीक्यूट नहीं करेगा। ठीक है, अब जो भी इसके नीचे लिखा होगा वो चलेगा। ठीक है, तो इसके नीचे क्या लिख दिया मैंने, अब मेरा काम खत्म हो गया है तो मैं लिख दूंगा एच एल टी। ठीक है, अच्छा मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाह रहा हूं आपसे, आप वीडियो को पॉज करके फिर आंसर आप दीजिएगा कि ये R E P move S B instruction कितनी बार चल रहा है। ठीक है, तो आंसर है हंड्रेड टाइम्स चल रहा है। ठीक है, सौ बार चलेगा क्योंकि सी एक्स में वैल्यू मैंने हंड्रेड रखी थी, तो मूव एस बी इंस्ट्रक्शन कितनी बार चलेगा, हंड्रेड टाइम्स चलेगा। बाकी सभी इंस्ट्रक्शन कितनी बार चलेंगे, क्या वो भी सौ बार चलेंगे? तो इसका आंसर है नहीं। मूव ए एक्स से लेके सी एल डी तक ये सभी इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो कितनी बार चल रहे हैं, यहां से लेके सी एल डी इंस्ट्रक्शन तक ये सभी इंस्ट्रक्शन सिर्फ और सिर्फ एक बार चल रहे हैं। ये इंस्ट्रक्शन कितनी बार चल रहा है, हंड्रेड टाइम्स चल रहा है। ठीक है, और एच एल टी इंस्ट्रक्शन कितनी बार चल रहा है, ये वापस से फिर सिर्फ और सिर्फ वन टाइम एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, सो आई होप आपको स्ट्रिंग मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शन समझ में आया होगा और आपको ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझ में आया होगा, प्रॉब्लम का सोल्यूशन समझ में आया होगा कि इस तरीके से भी हम डेटा को एक लोकेशन से उठा के दूसरे लोकेशन पर प्लेस कर सकते हैं। तो अब इसके बाद में हम इसको चेक करेंगे हमारे कंप्यूटर पे, तो वहां चलते हैं। तो अब हम आ गए हमारे कंप्यूटर में और प्रोग्राम मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है, ये मेरा प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। ठीक है, और उसके लिए जो सोल्यूशन अभी हमने पिछले वाले वीडियो ट्यूटोरियल में समझा था वो मैंने यहाँ पे फिर से रिपीट कर दिया है, वही का वही यहाँ पे ऑलरेडी टाइप कर दिया है। सिंपल सा तरीका है एग्जीक्यूट करने का। क्या करेंगे तो यहाँ जाके हमें करना है इम्यूलेट पे क्लिक, तो मैं कर दूंगा इम्यूलेट पे क्लिक। जैसे ही मैं इम्यूलेट पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास में ये वाली विंडो आ जाएगी। अब इस वाली विंडो पे आपको क्या करना है, मेमोरी पे कुछ ना कुछ डेटा रखना है। तो व्यू में जाएंगे और यहाँ पे मेमोरी कहीं तो होगी, यहाँ पर मेरी मेमोरी है, ये मेरा मेमोरी आ गया है। ठीक है, अब इस मेमोरी लोकेशन पे मेरे को लिखना है, लेकिन कौन सी मेमोरी लोकेशन, तो यहाँ पे दिया हुआ है टू थाउजेंड और फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो मैं यहीं लिखूंगा, इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे लिखूंगा टू थाउजेंड। ठीक है, और मैं लिखूंगा फाइव हंड्रेड। अब इसके बाद इस वाली मेमोरी लोकेशन पे कुछ भी डेटा रख देता हूँ मैं, तो हंड्रेड नंबर्स रखने, तो ये जैसे फाइव हंड्रेड है, ये इसके बाद जो फिफ्टी फोर लिखा है ये पाँच सौ एक वाली मेमोरी लोकेशन पर है, ये फाइव जीरो टू पर है। यहाँ जो भी लिखूंगा, लेट से मैं लिख रहा हूँ सिक्सटी थ्री, तो ये हो जाएगा फाइव जीरो थ्री। सो ऑन मैं कुछ भी रैंडम नंबर्स जो है वो यहाँ पे प्लेस कर दे रहा हूँ। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि जैसे ही मैं रैंडम नंबर प्लेस कर रहा हूँ, राइट हैंड साइड पे डॉट हट के कुछ अजीब से लेटर्स क्यों लिखे आ जा रहे हैं, तो वो उसका इक्विवेलेंट आस्की कोड है। ठीक है, तो आप आस्की टेबल को रेफर कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि जो भी ये नंबर है उसका आस्की इक्विवेलेंट क्या होता है, तो वो डॉट रिप्लेस हो जाएगा इससे। तो मैंने कुछ नंबर्स यहाँ पे प्लेस कर दिए हैं। ठीक, हंड्रेड है या नहीं है मुझे नहीं पता। अब इसके बाद में मैं इस प्रोग्राम को चलाऊंगा।
तो पहले कुछ इंस्ट्रक्शन स्टेप बाय स्टेप चला लेते हैं जिससे रिकॉल हो जाए। तो पहला वाला इंस्ट्रक्शन क्या बोलता है कि move A X comma two thousand, तो ए एक्स में फिलहाल कितनी वैल्यू है जीरो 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 जीरो। मैंने चलाया सिंगल स्टेप, ए एक्स में आ गया टू थाउजेंड। अगला इंस्ट्रक्शन क्या है मेरा कि डी एस में कितनी वैल्यू हो जाए ए एक्स के बराबर। फिलहाल डी एस में कितनी वैल्यू हंड्रेड है, चलाते हैं सिंगल स्टेप, कितनी हो गई टू थाउजेंड, ए एक्स में टू थाउजेंड था ना, उठ के डी एस में भी आ गया। अगला इंस्ट्रक्शन क्या है कि ए एक्स की जो भी वैल्यू है वो ई एस में भी आ जाए, तो ई एस कितना है वो अभी फिलहाल हंड्रेड है और कितना चाहिए मुझे टू थाउजेंड चाहिए। तो फिर से चलाऊंगा सिंगल स्टेप, तो यहाँ पर ई एस में भी टू थाउजेंड आ गया। अगला इंस्ट्रक्शन हाईलाइटेड बाय ब्लू जो अगली बार एग्जीक्यूट होगा उसमें कितनी वैल्यू है मेरे पास में, तो फाइव हंड्रेड है। तो देखते हैं एस आई में फिलहाल कितनी वैल्यू है, फिलहाल तो जीरो है। सिंगल स्टेप पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कितना आ गया आपका, आ गया नहीं आया, आया है, तो एस आई में आ गया फाइव हंड्रेड। इसके बाद डी आई में कितना चाहिए, सिक्स हंड्रेड चाहिए। डी आई में कितना है, जीरो है, ठीक है। सिंगल स्टेप पे क्लिक करेंगे, डी आई में आ गया सिक्स हंड्रेड। सी एक्स में कितना चाहिए, तो सिक्सटी फोर एच लिखा हुआ है, डेसिमल में हंड्रेड होता है, तो इसको मैं सिंगल स्टेप पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आ गया है सी एक्स में सिक्सटी फोर। अब डायरेक्शन फ्लैग, अच्छा तो डायरेक्शन फ्लैग के लिए देखते हैं फ्लैग्स में दिखाई देता है डायरेक्शन फ्लैग, तो जी हाँ, डी एफ की वैल्यू पहले भी जीरो ही है, अब अगर मैं चलाऊंगा भी तो जीरो ही रहेगी, कुछ भी अपडेट नहीं आएगा। तो डी एफ क्योंकि चेंज नहीं हुआ तो जीरो का जीरो ही लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक। डी एफ ये लास्ट वाला है तो कितना है जीरो। अब इसके बाद आर ई पी और मूव एस बी इंस्ट्रक्शन, यही इंस्ट्रक्शन चलेंगे, कितनी बार चलेंगे, जब तक सी एक्स की वैल्यू कितनी ना हो जाए, जीरो ना हो जाए। इसके पहले अपन एक काम और कर लेते हैं कि सारा डेटा कहाँ जाएगा, सिक्स हंड्रेड वाली मेमोरी लोकेशन पे जाएगा। तो सिक्स हंड्रेड वाली मेमोरी लोकेशन जो है वो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो फाइव हंड्रेड की जगह यहाँ लिख दूंगा मैं सिक्स हंड्रेड, ठीक है। कुछ नंबर्स आप याद कर सकते हैं, जैसे शुरू में फिफ्टी फोर फिफ्टी फोर है, ठीक, और आखिरी नंबर जो इसमें आएगा वो सिक्सटी एट आएगा प्रोबेबली, ठीक। चलिए एंटर करते हैं, तो छः सौ पर फिलहाल तो ज़ीरो है, बढ़िया। अब हम इसको जो है रन करेंगे। मैं थोड़ा सा डिले यहाँ बढ़ा देता हूँ जिससे आपको समझ में आए कि कौन सा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर रहा है। अब मैं यहाँ पे रन क्लिक कर रहा हूँ तो R E P move S B जो है वो बार बार यही दो इंस्ट्रक्शन सिर्फ और सिर्फ रिपीट आपके हो रहे हैं और आपका यहाँ पे नंबर जो है वो सोर्स मेमोरी ब्लॉक से डेस्टिनेशन मेमोरी ब्लॉक पे आते जा रहे हैं, ठीक। और काउंटर की वैल्यू सी एक्स की वैल्यू क्या हो रही है, ऑटोमेटिकली डिक्रीमेंट होती जा रही है। और जब ये हंड्रेड टाइम्स रिपीट हो जाएगा तो ये प्रोग्राम जो है वो टर्मिनेट हो जाएगा और सी एक्स की वैल्यू जब जीरो हो जाएगी तो आपका H L T instruction execute होगा। फिलहाल एच एल टी तक कहानी नहीं पहुंच रही है। तो ये अब मेरा होने वाला है ख़त्म और यहाँ पे आ गया है मेरी स्क्रीन पे मैसेज कि द इम्यूलेटर इज हॉल्टेड, ठीक है। तो मेरे जो हंड्रेड नंबर्स थे फाइव हंड्रेड वाली लोकेशन पर, वो हंड्रेड नंबर्स जो हैं वो अब सिक्स हंड्रेड वाली मेमोरी लोकेशन पे आ गए। एक बार फाइव हंड्रेड भी ओपन कर लेते हैं, क्या वहाँ से जाते हैं नंबर्स, तो वहाँ से नहीं जाएंगे, ठीक है। फाइव हंड्रेड पर भी वही हैं और वही के वही क्या है आपके सिक्स हंड्रेड पर हैं, ठीक है। I should be writing six over here.
ठीक, तो वो नंबर्स यहाँ पे आ गए। तो इस तरीके से मेरा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। मेरे हंड्रेड ब्लॉक्स जो हंड्रेड नंबर्स हैं वो सोर्स लोकेशन से डेस्टिनेशन लोकेशन पे पहुंच गए हैं और हमने स्ट्रिंग मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शन का यूज़ किया है। तो इसको हम करते हैं यहाँ पे ख़त्म। Thank you so much.